दोस्तो आज हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का 4K PTG कैमरा इस कैमरेों को आप ओनलाइन क्लासिस के लिए इस्तेमाल कर सकते हो आप लाइब इवेंट्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपकी कोई कॉंफरेंस वगेरा हो रही है तो बहाँ पर भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तो ये है वीडियो कास्ट का 4K PTG कैमरा इसका मॉडल नंबर है VC90 कीमत है 54,999 रूपीज और अगर आप मेरा ये कूपन कोड इस्तेमाल करोगे तो आपको 2,000 रूपीज का डिसकाउंट भी मिल जाएगा बाइ लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है बहाँ से जाकर आप इसे परचैज कर सकते हो आज के वीडियो में इसकी अन्बॉक्सिंग करेंगे रिव्यू करेंगे यूज करके देखेंगे और देखेंगे कैसा है वीडियो कास्ट का ये PTG कैमरा वीडियो कास्ट का यह पीटीजी कैमरा इस तरह की सिंपल पैकिंग में देखने को मिलता है यहां पर इसकी कुछ डिटेल बगएरा दी गई है मॉडल नमबर है वी सी 90 तो फटापट से इसे करते हैं ओप करने पहले यह एक यूजर मैनुल दिया गया है यूजर मैनूल में सारी डिटेल मिल जाती है कैसे हमें से यूज करना है, क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या फंक्शन्स हैं, सारी डिटेल इस यूजर मैनूल के अंदर देखने को मिल जाती है इसके अलाबा यहां पर एक छोटा सा QC सर्टिपिकेट भी दिया गया है, कुछ कनेक्टिंग केवल्स भी दी गई है यह है RS-232 केवल, जिसके एक एंड पर इस तरह का कनेक्टर है, और दूसरे एंड पर इस तरह का कनेक्टर दिया गया है इसके अलाबा यहां पर हमें एक USB केवल भी दी गई है, जिसके एक एंड पर USB A टाइप कनेक्टर है और दूसरे end पर इस तरह का connector दिया गया है यह एक HDMI के वल भी दी गई और यह है इसका 12 volt 1.5 ampere का AC DC power adapter जिससे आप इस camera को power दे सकते हो इसके अलावा इसे install करने के लिए यहाँ पर कुछ गिट्टी और पेच भी दे गए है metal की इस तरह की एक bracket दी गई है जिससे आप इस camera को अपनी ball पर भी आराम से mount कर सकते हो full function remote control भी दिया गया है इस PTZ camera को आप remote से पूरी तरह से control कर सकते हो काफी sleek design या देखने को मिल जाता है power on off का button है PTZ reset का button है camera select के लिए चार button दिये गए है इसके अलावा preset के button या दिये गए है reset preset menu तो focus इसना आपको autofocus manual focus इसके अलावा zoom in zoom out का यहाँ पर button दिया गया है साथी साथ 4 यहाँ पर function button दिये गया है F1 F2 F3 F4 इसके अलावा brightness control करने के दो button यहाँ दिये गया है बस इसमें आपको battery अलग से purchase करनी होगी बैटरी इसके साथ नहीं आई है AAA size के दो सहल यहाँ पर लगेंगे और यह है video cast VC90 PTZ camera आप देख सकते हैं काफी compact size है light bed है finishing काफी अच्छी है और इसकी build quality भी काफी बढ़िया है यहाँ पर सामने की side video cast की bending देखने को मिल जाती है इसके अलावा यहाँ पर हमें 2 LED indicator देखने को मिलते है एक power और एक stand-wide का indicator दिया गया है पूरी तरह से 4K PTZ camera है इसके अलावा इस camera के अंदर हमें 20X optical zoom भी दिया गया है 360 degree का rotation यहाँ देखने को मिलता है और PTG functions तो इसके अंदर है ही इसके अलावा camera के back side में यहाँ पर आपको इसके सारे connectivity port देखने को मिल जाएंगे RS232 port दिया गया है, RS285 port दिया गया है, USB 3.0 का port दिया गया है, line in का port दिया गया है यहाँ पर आप अपना audio या mic वगरा connect करना चाहो, तो 3.5 mm का audio port यहाँ दिया गया है एक HDMI port यहां मिल जाता है एक lane का port दिये गया है और यह है इसका power port जहांपर 12 बोल्ट का जो adapter इसके साथ आया है वो हमें यहां पर connect करने के आपको बहुत सारे option देखने हों मिल जाते हैं इसके अंदर हमें lane का port दिये गया है जिससे आप इसे अपने network से connect करके भी control कर सकते हो और camera में नीचे की side यहां पर 4 anti-skid lag दी गई जिससे आप अगर इसे table पर रखकर use करना चाहो तो वो भी आप कर सकते हो इसके अलावर tripod पर mount करने का option दिया गया है आप इसे ceiling के उपर भी mount कर सकते हो साथ ही साथ इसके साथ जो mounting bracket आई है उससे आप इसे ball पर भी mount कर सकते हो यहां पर सारी detail देखने हो मिल जाती है model number video cast VC 90 सबसे पहले इसे हम connect कर लेते हैं यहां पर जो इसका adapter इसके साथ दिया गया है उसे यहां पर power port पर connect करेंगे सबसे पहले यहां पर जो इसका power port दिया गया है इस पर मैं इसे connect कर दूँगा power से हमारा connect हो जाएगा और camera इस तरह से initialize ह हो जाएगा एक बार जब आप इसे power से connect करते हो तो पहले camera इस तरह से initialize होता है अपने आपी position को इस तरह से set होने के बाद stable हो जाएगा standby का indicator देखने मिलता है power का indicator दिया गया है 4K camera है यहां पर जो USB port दिया गया है यह एक UVC port है यानि इसके थुरू आप direct अपने laptop से connect कर सकते हो किसी भी capture card की जरूरत नहीं पड़ेगी cable दी गई है USB cable इस cable को मैं connect करता हूँ यहां पर तो वीडियो कास्ट का यह PTG camera online classes या education channel के लिए बहुत ही useful होने वाला है इसके अलावा आप इसे conferencing के लिए इस्तेमाल कर सकते हो live streaming के लिए इस्तेमाल कर सकते हो आपको अलग से किसी भी दूसरे आदमी की जरूरत नहीं है आ आप अकेले ही इसे handle कर सकते हो remote control से आप इसे operate कर सकते हो इसके अंदर हमें AI auto tracking और auto framing का option भी इसके अंदर मिल जाता है साथ ही साथ आप इसे ceiling पर mount कर सकते हो wall पर mount कर सकते हो और आप इसे अपनी table पर रखकर भी इस्तेमाल कर सकते हो PTG camera को आप direct अपने laptop के USB port पर connect कर सकते हो क किसी भी capture card की जरूत नहीं है एक बार आप अपने laptop से इस camera को connect कर लोगे उसके बाद चाहे आप इसे OBS studio के अंदर यूज करो आप zoom meeting के अंदर यूज करो Google meet के अंदर यूज करो आराम से आप इस camera को connect कर सकते हो और इस्तेमाल कर सकते हो इसके अलावा अगर आप चाहो इस PTG camera से direct network के थूरू live streaming करना YouTube पर तो वो भी आप कर सकते हो PTG camera को network से कैसे connect करते हैं PTG camera से YouTube पर direct live streaming कैसे करते हैं इसका वीडियो पहले ही मैंने अपने channel पर upload कर रखा है उसका link उपर i button मिल जाएगा उस video को भी आप देख सकते हो तो यहाँ पर मैंने इस PTG camera को अपने laptop से connect कर दि तो यहाँ पर आपको अपना OBS studio open कर लेना है उसके बाद sources में plus के button पर click करना है इसके बाद video capture device में जाना है अब यहाँ पर आपको इसका कोई भी नाम दे देना है मैं दे देता हूं PTG camera PTG camera इसका नाम दे दिया उसके बाद हम इसे ok पर click कर देंगे devices में जाना है devices में आप click करोगे तो यहाँ पर आपको एक UVC camera करके दिखाई देगा UVC camera आपको select कर लेना है उसके बाद ok पर click कर देना है तो यहाँ पर हमारा camera footage आना start हो चुका है इस camera का जो output है वो 4K output आ रहा है तो जैसे कि आप देख रहा हो यहाँ पर हमारा OBS studio के अंदर हमारे PC के अंदर हमारे PT camera का footage आना start हो चुका है इसके अलावा इसके साथ हमें इस तरह का remote control दिया गया है remote control के अंदर आपको सारे function देखने हो मिल जाते है option देखने हो मिल जाते है remote पर जो menu को बटन दिया गया है इसे हमें press करना है तो आपको इसके सारे setting के option मिल जाएंगे PTG का option आ रहा है इस पर click करोगे इसमें autofocus sensitivity set कर सकते हो zoom speed आपको कितनी रखनी है remote speed कितनी रखनी है installation हमने कैसे कर रखी है वो सब option यहाँ पर मिल जाते है इसके अलावा यहां पर आपको जो दूसरा option मिलता है वह यहाई का option मिलता है यहां से आपको AI smart app track mode track size यह सब आप यहां से select कर सकते हो तो यहा video setting उसके बाद network setting यहां पर मिल जाती है network से आप इसे direct connect कर सकते हो कैसे करते है उसकी video मैंने पहले ही बनाई हुई है इसके अलावा network के अलावा यहां पर system setting दी गई है यहां पर language वगरा आप सब कुछ यहां से select कर सकते हो इस camera में auto tracking और auto focusing का option मिल जाता है आप इसमें manual focus auto focus द के लिए या फिर education channel के लिए बहुत ही useful है इसे इसे इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है मालो मैंने अपना camera यहां पर install कर रखा है मैं कोई online class ले रहा हूँ मैं चाहता हूँ पहले मेरा face cam यहां पर दिखाई दे और उसके बाद मालो मैंने यहां पर अपना कोई digital board लगा रखा है वो यहां पर दिखाई दे और साथी साथ मैं चाहता हूँ किसी student को मुझे दिखाना है तो वो यहां पर दिखाई दे तो इसमें आपको सिर्फ एक बार set करना है उसके वाद सारा काम यह camera खुदी कर देता है remote के ऊपर यहां पर आप देख रहों बहुत सारी जो button दिए ग को प्रेस कर देना है तो सीधा यह camera अपने आप ही वहां पर जाकर set हो जाएगा तो यहां पर जो preset का button दिया गया है और यहां पर keys दी गई है अब मालो दो number key है इसे मैं इस position के लिए set कर देता हूँ तो यहां पर जो preset वाला button है preset वाले button को और दो number button को हमें एक साथ दवा के रखना है तो अब हमारी जो position है यह वाली जो मेरी position है यह वाला जो frame है हमारे दो number वाले button पर save हो गया है तो इसी तरह से यहां पर यह बहुत सारे button दिये गए है preset के आप किसी भी position को यहां पर preset में डाल सकते हो अब मालो यहां पर जो one number button है इसे मैं preset करना चाहता हूँ अप आप और भी जूम कर सकते हो preset का बटन आपको दवा के रखना है और बन number प्रेस कर देना है तो यहां पर हमारी एक number position हो गई हमारे board के उपर तो यहां पर quality की कोई भी दिक्कत नहीं है यहां देख सकते हो काफी बढ़िया quality आपको यहां देखने हो मिल जाती है अब जैसे मा यहां पर दिखाई देने लगा है और दुबारा से मुझे board के उपर लेके जाना है तो एक number दवा दूँगा यह सीधा हमारे board के उपर पहुंच जाएगा अपने आपी जूम कर लेगा सारा काम यह अपने आपी इसी तरह से कर लेता है तो यह वाला setup आप देख सकते हो यहा कैमरा इस साईड अपने आपी मूव कर रहा है मैं इस तरफ जा रहा हूं तो कैमरा हमारा इस तरफ मूग कर रहा है बाद देख सकते हो यह मुझे ट्रेक कर रहा है जब आप कोई class ले रहे हो इदार-उदार थोड़ा बहुत भी आप टहल रहे हो तो यह कैमरा आपको इस त अंदर मिल जाता है काफी बहतरीन क्वालिटी यहां देखने हो मिल जाता है और दूसरे पीटीजी कैमरा को देखते हुए इसकी कीमत भी काफी कम है क्वालिटी बहतरीन है अगर आपका कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहन वन दे मातरम